आप सबों का सिविलियंस में स्वागत है। सिविलियंस के यूट्यूब चैनल पे jpsc सीएससी की रेगुलर क्लासेस चल रही है और टेलीग्राम चैनल पे आपको नोट्स भी प्रोवाइड किया जा रहा है और टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन पे है। तो आप लोग चाहेंगे तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ करके नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। और उम्मीद करते हैं कि सत्रह मार्च के पहले तक हम लोग प्रीलिम्स का सिलेबस जो है लगभग कवर कर लेंगे। अब मेरा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो आपका C N T S P T रहेगा और उसकी भी क्लासेस बहुत जल्द अपलोड हो जाएगी। यह वीडियो या फिर यह क्लास पढ़ाई से संबंधित तो नहीं है, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आप सिविल सर्विस के एग्ज़ाम में खुद का विकेट नहीं गिराना चाहते हैं तो दो चीज़ें जो है आपको करनी पड़ेगी। पहला काम तो ये है कि सत्रह मार्च वाला जो जितना भी आपको यूट्यूब में वीडियो मिल रहा है उन सबको सबसे पहले देखना बंद करिए कि सत्रह मार्च में एग्ज़ाम होगा या फिर नहीं होगा। ये सब चक्कर में बिल्कुल भी ना फंसे। क्यों ऐसा बोल रहे हैं ये आपको वीडियो के एंड तक में समझ में आएगा। और दूसरा चीज़ ये है कि आपके पास डीमोटिवेट होने का भी समय नहीं है, लेकिन अगर आप डीमोटिवेट होते हैं तो आप अपने घर की परिस्थिति, खुद की परिस्थिति और अपने माँ पिताजी की परिस्थिति को देखिए। और अगर उसके बाद भी आपके, आपको मोटिवेशन नहीं मिल पाती है पढ़ाई का, तो कोई ऐसा वीडियो यूट्यूब में आपको नहीं मिलेगा जो आपको मोटिवेट कर सकता है। और अगर करता भी होगा तो पाँच दस मिनट या एक घंटा, इससे ज़्यादा नहीं। और ये दोनों बातें कि सत्रह मार्च वाली वीडियो क्यों नहीं देखना है आपको और आपके पास डीमोटिवेट होने का समय बिल्कुल भी नहीं है, ये आपको वीडियो के एंड तक में समझ में आएगा। तो इस वीडियो में रिक्वेस्ट है कि आप एंड तक ज़रूर बने रहें, आपको बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। अब देखिए, jpsc सीएससी के एग्ज़ाम में लगभग पाँच लाख लोग फॉर्म भरेंगे, लेकिन आपका जो कंपटीटर है या फिर टफ competition आपको जो मिलने वाला है वो सात से आठ हज़ार में ही है। बाकी का जो भीड़ है वो आपका बस ऐसे वाला भीड़ है जो कि प्रीलिम्स के बाद साफ़ हो जाएगा। और प्रीलिम्स निकालना ही अपने आप में एक काफ़ी डिफ़िकल्ट चीज़ है और ऐसी स्थिति में आप बिल्कुल भी लापरवाही नहीं कर सकते। देखिए, jpsc मेंस निकालने के बाद आपके पास एक रास्ता और खुल जाता है कि आप बहुत से कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ा करके अपना कुछ अर्निंग कर सकते हैं। लेकिन आप सोचिए कि अगर आपका प्रीलिम्स ही ना निकले तो आप कहीं के नहीं रहेंगे। अब देखते हैं हम लोग कि jpsc में किस प्रकार के कैंडिडेट से आपका पाला पड़ने वाला है, मतलब आपके कंपटीटर कौन-कौन है। तो देखिए, जो आपका सेवेंथ टू टेंथ jpsc में दो सौ बावन लोगों का सिलेक्शन हुआ था, उसमें से लगभग एक सौ कैंडिडेट जो है फिर से jpsc के एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं। तो मतलब ऑलरेडी जिन्होंने क्रैक कर चुका है वो फिर अपना सर्विस बदलने के लिए लगभग एक सौ ऐसे कैंडिडेट है जो इस एग्ज़ाम में फिर से अपीयर हो रहे हैं। तो ये लोग कैसे कैंडिडेट हैं जो ऑलरेडी एग्ज़ाम क्लियर कर चुके हैं, मतलब उनका तैयारी जो है बिल्कुल टॉप नॉच लेवल की है। बस ये लोग थोड़ा-थोड़ा भूल चुके होंगे, लेकिन हल्का सा भी पढ़ने से सब का सब इनके माइंड में सेट हो जाएगा। तो आपका हंड्रेड कंपटीटर तो ये रह गए।
अब देखिए सेवन टू टेंथ jpsc में जो आपका इंटरव्यू तक गए थे लेकिन उनका किसी कारणवश फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो वैसे आपके 500 कैंडिडेट हैं और इनका भी तैयारी जो है प्रीलिम्स मेंस ये सभी का तैयारी इनका भी हो रखा है। और ये लोग स्पेशली jpsc का ही इंतज़ार में थे कि कब वैकेंसी आएगा और कब एग्ज़ाम में बैठेंगे। उसके बाद जैसे बीपीएससी में जो ऑलरेडी सर्विस में है, बीपीएससी के सिविल सर्विस एग्जामिनेशन को जो क्रैक करके हैं, तो वैसे वहाँ से भी 30 से 40 लोग जो झारखंड के या फिर झारखंड के और बिहार के बॉर्डर वाले जो क्षेत्र हैं वहाँ के लड़के होंगे। तो ऐसा ऐसे कैंडिडेट्स मान के चलते हैं 30 से 40 लोग, मतलब जो बीपीएससी ऑलरेडी क्रैक कर चुके हैं और वापस अपने राज्य में आने के लिए ये jpsc में बैठेंगे। तो ऐसे 30 से 40 मिनिमम है ये नंबर, ये ऐसे लड़के भी लगभग 100 रहते हैं। तो आप सोचिए कि इनका बीपीएससी क्यों निकला था, या फिर ऐसे लोगों का jpsc क्यों निकला था, या फिर ये jpsc के इंटरव्यू तक क्यों गए थे। तो एक ही इसका आंसर है कि इन लोगों की तैयारी जो है काफ़ी अच्छी रही होगी और इन्होंने सभी स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रखे होंगे, इनके पास अपना सेल्फ मेड नोट्स होगा, अंडरस्टैंडिंग काफ़ी क्लियर होगी और इनको आंसर राइटिंग वगैरह सब आता है और साथ ही साथ एग्ज़ाम का डर इनमें बहुत कम है। तो कह सकते हैं कि ऐसे लगभग 1000 स्टूडेंट्स आपके साथ एग्ज़ाम में बैठेंगे जिनकी तैयारी बिल्कुल टॉप नॉच लेवल की है। और आपके पास सीट कितना है तो 342। और ये इतने सीरियस कैंडिडेट्स होते हैं और इनके पास सब कुछ मटेरियल अवेलेबल है, इनका अंडरस्टैंडिंग क्लियर है कि ये लोग ना तो यूट्यूब में आपको दिखेंगे, ना ही ये लोग आपको किसी कोचिंग में दिखेंगे और ना ही आपको कहीं सोशल मीडिया में दिखेंगे। और आप जैसे मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं और नोट्स प्राप्त कर रहे हैं या फिर मेरे ऊपर रिलाय है कि नोट्स मिलेगा, वीडियो आएगा, तो आप मान के चलिए आप तो इन लोगों से काफ़ी पीछे हैं अभी, क्योंकि जो आप कर रहे हैं ये लोग 2 साल पहले ही करके रखे हैं और इनका कॉन्फिडेंस लेवल किस लेवल का होगा आप वो भी समझ सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं कि सेवन टू टेंथ jpsc में मेंस तक बहुत से कैंडिडेट गए थे, लगभग 4000 कैंडिडेट को मेंस के लिए बुलाया गया था। तो 4000 में से इधर तो हम लोग 500 और 600 कैंडिडेट निकल गया, तो आपका लगभग 2000 ऐसे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने मेंस का तैयारी किया था सेवेंथ jpsc के दौरान, मतलब 2021 के दौरान इन्होंने काफ़ी अच्छा मेंस का तैयारी किया था, भले इनका मेंस क्लियर नहीं हुआ, लेकिन फिर भी इन लोग सिलेबस के सिलेबस को कवर किया किए होंगे, नोट्स रखे होंगे और इनका भी अंडरस्टैंडिंग लेवल कमोबेश बहुत अच्छा ही होगा। तो ऐसे 2000 स्टूडेंट्स, तो ये 2000 स्टूडेंट्स जो है ये भी आपको ना तो सोशल मीडिया में मिलने वाला है, ना ये आपको मतलब यूट्यूब में दिखेंगे, ना टेलीग्राम में दिखेंगे, कहीं पे भी ये आपको एक्टिव नहीं दिखेंगे। इनके पास सारे रिसोर्सेस मौजूद हैं इनके हाथ में और ये बस पढ़ रहे होंगे।
और देखते हैं, जैसे बीपीएससी और यूपीएससी के, यूपीएससी खास करके बहुत से बच्चे जो हैं यूपीएससी का तैयारी लगातार करते हैं, छः बार सात, छः अटैम्प्ट सात अटैम्प्ट देते हैं, लेकिन जब उनका लास्ट अटैम्प्ट की तरफ आने लगते हैं वो, या फिर अब लगता है कि ओवरेज होने वाले हैं, तो उस समय वो लोग स्टेट पीसीएस में भी बैठना चालू करते हैं। और ये लोग जो हैं लगभग हज़ार, ये संख्या काफ़ी कम लिए हैं, लेकिन आप मान के चलिए कि मिनिमम से मिनिमम एक हज़ार ऐसे स्टूडेंट्स थे जो यूपीएससी के लिए बहुत सीरियस रहे होंगे। हालांकि उनका यूपीएससी नहीं निकला निकला है, लेकिन इनका अंडरस्टैंडिंग लेवल जो है कहीं ना कहीं इनके अंडरस्टैंडिंग लेवल से भी ऊपर का है। और jpsc में ज़्यादा डायनेमिक क्वेश्चन आता नहीं है, तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए ये एग्ज़ाम निकालना बहुत ही ईजी होगा। और तो और यहाँ पे और देखिए आप, 500-600 ऐसे टीचर होंगे जो आपको पढ़ा रहे होंगे कहीं ना कहीं, भले ऑफलाइन कोचिंग्स में या फिर यूट्यूब में कहीं पे पढ़ा रहे होंगे, तो ये शिक्षक जो हैं खुद भी इस एग्ज़ाम में अपीयर होंगे। ये संख्या ज़्यादा ही हो सकती है, जबकि आपका ये 500 से कम बिल्कुल भी नहीं है। तो ऐसे शिक्षक जो लगातार JPSC, JSSC, CGL ये सबको पढ़ा रहे हैं और वो भी आपके साथ एग्ज़ाम में बैठेंगे, तो इनका भी कहीं ना कहीं तैयारी तो हो ही रखा है। तो ऑन एन एवरेज अगर देखें तो 5000 ऐसे कैंडिडेट हैं जो आपसे आज के डेट पे काफ़ी ऊपर लेवल की तैयारी है। उसके बाद देखिए, जब सेवेंथ jpsc आपका दो सौ बावन दिन में क्लियर हो गया था, तो उस समय से लेकर अभी तक दो साल का गैप हो चुका है और इस बीच बहुत से बच्चे जो है अवेयर हो गए। पहले क्या होता था कि लोग सिविल सर्विस को उतना नहीं जानते थे, लेकिन अब जो है यूट्यूब के कारण या फिर सोशल मीडिया के कारण सिविल सर्विसेज की तरफ लोगों का रुझान काफ़ी बढ़ा हुआ है। तो ये दो साल के गैप में जैसे ही आपका सेवेंथ jpsc का मेंस हुआ होगा या फिर इंटरव्यू होके रिजल्ट आया होगा, उसी समय बहुत से लड़के जो है, नए नए लड़के कोचिंग वोचिंग में जा करके ये लोग भी अपना अंडरस्टैंडिंग मजबूत कर लिए होंगे, या फिर सेल्फ स्टडी करके यूट्यूब से पढ़ के अपना अंडरस्टैंडिंग मजबूत कर लिए होंगे, और ये लोग भी बहुत से नोट्स वगैरह सब इकट्ठा करके रखे होंगे और पढ़ रहे होंगे। और ऐसे कैंडिडेट्स लगभग आपका चार हज़ार पाँच हज़ार होते हैं। तो अगर आप देखें तो ये पाँच हज़ार जो कैंडिडेट्स हैं, इनसे इनकी तैयारी जो है ये आपके लेवल से ऊपर की है, और यहाँ पे जो चार हज़ार पाँच हज़ार है, यहाँ पे हो सकता है आप इस कैटेगरी में आते होंगे या फिर हो सकता है इस कैटेगरी से आप पीछे होंगे, क्योंकि आप यूट्यूब पे अगर मेरा चैनल देख रहे हैं और टेलीग्राम पे नोट्स, नोट्स के लिए रिलाय हैं, तो कहीं ना कहीं आप जो है competition में आज के समय में पीछे हैं। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि आपका जो कंपटीटर है वो किस प्रकार के हैं।
अब यहाँ पे अगर सत्रह मार्च में एग्ज़ाम, जैसे बहुत से चैनल्स में आपको या फिर बहुत से लोग ये बोल रहे हैं कि सत्रह मार्च को एग्ज़ाम नहीं होगा, तो आप अगर ये चीज़ मान लेंगे कि सत्रह मार्च को एग्ज़ाम नहीं होता है तो आप पूरे फुल एफिशिएंसी के साथ पढ़ाई नहीं करेंगे। और आप अपने कंपटीटर को देख चुके हैं कि किस प्रकार का कंपटीटर है, तो क्या आप टिक पाएंगे उनके सामने? ये क्वेश्चन आपको खुद से पूछने की ज़रूरत है। और मान लेते हैं कि अगर सत्रह मार्च को एग्ज़ाम हो गया तो वैसे स्थिति में आपका क्या होगा? जो भी अभी दावा कर रहे हैं कि सत्रह मार्च को एग्ज़ाम नहीं होगा, वो लोग बस एक वीडियो बनाएंगे और बोल देंगे कि बोल देंगे या फिर माफ़ी मांग लेंगे कि हाँ मेरा प्रिडिक्शन जो है रॉन्ग रहा था। तो उससे क्या होगा आपका? आपका तो एक अटेम्प्ट ख़त्म ना हो गया। और अगर हम ये मान भी लें कि सत्रह मार्च को एग्ज़ाम नहीं होता है, ये चार से पाँच बार पोस्टपोन होता है, मान लेते हैं कि एक साल बाद jpsc का प्रीलिम्स होगा, तो, तो क्या आप इन बच्चों से कम्पीट कर पाएंगे? ये सवाल आप खुद पूछिएगा कि एक साल का समय मिले मिलेगा तो भी क्या आप कम्पीट कर पाएंगे इनसे? और यहाँ पे सबसे बड़ी मोटिवेशन की बात यही है कि आपका जो भी स्थिति परिस्थिति आज के समय में है, अगर आप इस एग्ज़ाम को निकाल लेते हैं तो jpsc के प्रत्येक पोस्ट में ये दम है कि आपकी गरीबी जो है वो काफ़ी दूर हो जाएगी आपसे, और सोशल प्रेस्टीज जो है काफ़ी ज़्यादा आपको मिलने वाला है। मतलब कुल मिला के आप ये चीज़ सोच करके मोटिवेट हो सकते हैं। और आज आप जितना मेहनत कर रहे हैं और jpsc निकल जाने के बाद आपको जो चीज़ें मिलने वाली है वो आपके मेहनत से कई गुना है, मतलब कई गुना आप ज़्यादा अचीव कर लेंगे अपने मेहनत की तुलना में। तो इसलिए भी मैं कहता हूँ कि आप डीमोटिवेशन और मोटिवेशन के चक्कर में मत फंसिए, आप अपना स्थिति परिस्थिति को देखिए और वही आपको, आप अपना मोटिवेशन बनाइए उस चीज़ को और आप पढ़िए। और आपके कंपटीटर इतने अच्छे लेवल के हैं कि आपके पास एक साल का भी अगर आपको समय दे दिया जाए तो वो भी कम पड़ेगा। तो ऐसे स्थिति में आप सत्रह मार्च के बारे में क्यों सोच रहे हैं? आप तो बस ये सोचिए कि सत्रह मार्च तक, मतलब कि पंद्रह मार्च तक आपकी तैयारी जो होगी प्रीलिम्स की काफ़ी अच्छी हो चुकी होगी। और भले ये लोग जो है सेलेक्टेड है, लेकिन कोई बात नहीं, jpsc के प्रीलिम्स में बहुत ज़्यादा डायनामिक क्वेश्चंस नहीं आते। तो आप अगर कुछ चीज़ों को रट करके और कुछ चीज़ों को समझ भी लेंगे बढ़िया से, तो आप इनके लेवल में भले ही ना सही, लेकिन आप प्रीलिम्स पार ज़रूर कर लेंगे। और एक बार जहां आप प्रीलिम्स पार कर लिए तो मेंस जो है बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता jpsc का। और अगर आपके पेन में स्पीड है और अगर आपको सही टीचर मिल गया, सही नोट्स मिल गया, तो आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकाल लीजिएगा। मान के चलिए कि लगभग जितने भी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन होते हैं चालीस से पचास प्रतिशत बिल्कुल फ्रेशर्स होते हैं और उनका सिलेक्शन होता है। तो मन से सत्रह मार्च बिल्कुल भी निकाल देना है, सत्रह मार्च को ही टारगेट में लेकर के आप तैयारी करिए। एक बार आप सत्रह मार्च का टारगेट लेकर के तैयारी कर लीजिए पूरा प्रीलिम्स का, फिर डेट अगर एक्सटेंड हो गया तो आपके लिए तो और अच्छी बात है कि आप फिर से दो तीन बार और रिवाइज़ कर लेंगे। तो अगर जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा समय मिलेगा आप कहीं ना कहीं इन धुरंधरों के competition में बिल्कुल आ जाएंगे। और अगर थोड़ा सा और मेहनत कर दिए तो आप जो है हो सकता है इनको भी बीट कर देंगे।
और ऐसे लोगों से आप थोड़ा दूरी बनाइए जो ये कहते हैं कि नहीं सारा सीट जो है सेट हो जाता है jpsc का। तो देखिए, पहले के समय में जो होता था होता था, लेकिन अभी टेक्नोलॉजी इतना फास्ट है और सोशल मीडिया का टाइम है, तो जैसे सीजीएल में क्वेश्चन लीक हुआ तो ये चीज़ तो सबको पता चला, फिर तो एग्ज़ाम भी आपका रद्द हुआ ना। तो उसी प्रकार से jpsc में भी इस तरह का कुछ होगा तो साक्ष्य कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा सोशल मीडिया के ज़रिए, और फिर वो भी एग्ज़ाम रद्द होगा। तो आप इन फालतू चीज़ों के फेर में मत फंसिए अभी, और आपका समय है बिल्कुल उसको यूटिलाइज़ करिए। और कितना घंटा आपको पढ़ना है तो आपके पास सोने का सात घंटा और बाकी जो दिन का थोड़ा बहुत जो काम है वो सब का लिए दो तीन घंटा, और जो जितना भी समय बच गया वो सभी समय आप जान लगा दीजिए पढ़ने में। क्योंकि अगर आप छः घंटा या आठ घंटा पढ़ रहे थे, इसका मतलब ये थोड़े है कि आपका कंप्यूटर कंपटीटर जो है वो भी छः घंटा या आठ ही घंटा पढ़ रहा है। वो हो सकता है आपका बारह तेरह घंटा पढ़ रहा है। अब आप यहाँ पे बोलेंगे नहीं हम जो है फुल एफिशिएंसी के साथ पढ़ रहे हैं, स्मार्ट वर्क कर रहे हैं और सामने वाला नहीं कर पा रहा होगा। तो इस भ्रम में बिल्कुल भी मत रहिए। आज के समय में सबको स्मार्ट स्टडी करता है और स्मार्ट स्टडी के साथ साथ जो हार्ड वर्क करेगा बस उसी का सिलेक्शन होगा। और हार्ड वर्क का मतलब है अपना टाइम लिमिट को बढ़ाना और मन लगा के पढ़ना। तो आप खुद को देख लीजिए कि आपका मुकाबला कैसे लोगों के साथ है और आप क्या कर रहे हैं, और उसके बाद मुझे नहीं लगता कि आपको और कुछ मोटिवेट होने की ज़रूरत पड़ेगी कहीं से। और उसके बाद भी अगर आपको मोटिवेशन का बार बार गोली खाना पड़ रहा है, बार बार वीडियो देखना पड़ रहा है, तो आप मान के चलिए कि इस बार भी आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। तो आप कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा समय पढ़ाई में देने का और नेगेटिव चीज़ों से खुद को दूर रखने का, खुद को मोटिवेट रखना है, ये सोच करके कि ये एग्ज़ाम अगर आप निकाल लेते हैं तो आपका जो जनरेशन है या फिर आपका जो घर परिवार है वो काफ़ी खुश हो जाएंगे, या फिर ऐसा समझिए कि किसी प्रकार की जो गरीबी है वो आपके फैमिली से दूर चला जाएगा। तो इतनी सी बात आपको मोटिवेट आराम से रख सकती है। और जिनको पढ़ने में मज़ा आता है उनको तो मोटिवेशन का कोई ज़रूरत ही नहीं है। बहुत से ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनको पढ़ने का शौक़ होता है और उनको काफ़ी मज़ा आता है, तो वो लोगों को मोटिवेशन और डीमोटिवेशन से कुछ होने वाला नहीं होता। तो वो ऐसे लड़के जो होते हैं बिल्कुल परफेक्ट टाइप के होते हैं। और आपको भी मन लगेगा पढ़ने में। आप कुछ समय अच्छा से पढ़ के तो देखिए, जब चीज़ें आपको समझ में आने लगेगी, जब आपको चीज़ें याद होने लगेगी, तो आपको अपने आप मन आने मन लगने लगेगा, मज़ा आने लगेगा। और फिर देखिएगा आपका स्पीड भी बढ़ जाएगा, आपका टाइम ड्यूरेशन पढ़ने का जो है वो भी आपका बढ़ेगा। और जब कभी भी आपका मन ख़राब होता है, जैसे अभी आपको लग रहा है कि एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, या फिर आपका सिलेक्शन हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, मतलब थोड़ा सा दुखी वाला भाव आता है या डीमोटिवेट आप होते हैं, तो आप अगर सोच के देखिए कि आप डीमोटिवेट होकर आप अपना एक घंटा बर्बाद किए, तो क्या उससे चीज़ें अच्छी हुई कि बुरी हुई? तो आंसर तो यही है ना कि एक घंटा आप नहीं पढ़े, उस एक घंटा कोई ना कोई तो पढ़ रहा होगा, तो वो तो आपसे आगे निकल रहा है। तो जब भी आप डीमोटिवेट हो तो कोई ऐसा टॉपिक आप उठाइए, लेकिन सिलेबस का ही उठाइएगा, जो आपको थोड़ा सा समझ में आए।
और उस टॉपिक को आप क्लियर करिए। दो से तीन घंटा में जैसे ही आप उसको क्लियर करिएगा, देखिएगा आपके मन में एक अलग खुशी का भाव आएगा। फिर आप एक टफ टॉपिक को चुनिए और फिर धीरे धीरे उसको भी कवर करिए। बाकी नोट्स और क्लासेस के लिए तो हम है ही, और नोट्स और क्लासेस के लिए आपको कहीं ना फी देना है ना कुछ करना है। तो आप बिल्कुल पढ़ने पे ध्यान लगाइए और ये सब चक्कर में मत फंसिए, क्योंकि बहकाने वाला लास्ट में सिर्फ सॉरी बोल के निकल जाएगा, लेकिन करियर तो आपका है जो बर्बाद हो जाएगा या फिर आपका एक दो साल ख़राब हो जाएगा। तो ऐसा गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ठीक है, अब मिलते हैं हम लोग सी एन टी के वीडियो में। सी एन टी एक्ट हम लोग पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।